दोस्तों, ये चार धंधे कभी भी नहीं होंगे मंदे। यदि आप कोई धंधा करने का विचार कर रहे हैं, यानी कोई नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं, तो मैं कहूँगा इन चारों में से कोई भी एक बिजनेस आप कर सकते हैं। इन बिजनेस को करने के लिए आपको कोई ज़रूरी नहीं है शहर में ही ये बिजनेस किया जाए। ये बिजनेस आप गांव से शुरू कर सकते हैं। ये बिजनेस आप थोड़ी पूंजी से शुरू कर सकते हैं। ये बिजनेस आप अकेले कर सकते हैं और ये बिजनेस आप परिवार को साथ लेके कर सकते हैं। ये बिजनेस आप घर से शुरू कर सकते हैं। ये बिजनेस आप दुकान खोलकर शुरू कर सकते हैं। ये बिजनेस आप फैक्ट्री लगा करके शुरू कर सकते हैं और ये बिजनेस आप ऑनलाइन या होलसेल भी कर सकते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले मैं कहूँगा हमारी चैनल do Sathi TV को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि नहीं किया है तो अब भी कर लीजिए, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। मित्रों, जब तक जीवन रहेगा, यानी जब तक जनरेशन रहेगी, तब तक खाना जरूरी है और उस खाना बनाने के लिए किराने का बिजनेस, यानी उन दुकानों से सामान लाया जाता है जहां पर खाद्य पदार्थ मिलते हैं। तो आप किराने का बिजनेस कर सकते हैं, किराने की दुकान लगा सकते हैं। ये दुकान आप अपने घर से शुरू कर सकते हैं। यदि आपके घर के बाहर थोड़ी सी जगह है तो वहाँ आप किराने की दुकान खोल सकते हैं। इसमें आपकी माताएं बहनें भी आपका साथ दे सकती हैं और घर के बुजुर्ग भी आपका सहयोग कर सकते हैं। ये बिजनेस आप दस हज़ार रुपये से शुरू करके एक लाख रुपए तक शुरू कर सकते हैं, लगा सकते हैं इसमें। और ये बिजनेस आप बड़ा भी कर सकते हैं किसी शहर के मुख्य मुख्य चौराहे पर या ऐसी जगह जहां मार्केट में किराने की और दुकानें हैं, वहां भी आप ये बिजनेस कर सकते हैं और अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और जब तक जीवन रहेगा तब तक ये बिजनेस कभी बंद नहीं होगा। ध्यान से ध्यान दीजिए, आप जिन लोगों ने ये बिजनेस किया था उनका बिजनेस पीढ़ी दर पीढ़ी चलता आ रहा है। तीन तीन पीढ़ियां तो आपने निश्चित रूप से देखे होंगे। आप ध्यान करेंगे तो उनके दादाजी यही बिजनेस करते थे, उनके बेटे यही बिजनेस कर रहे हैं और आज पोते भी उनके इसी बिजनेस में शामिल हो गए। तो ये बिजनेस करके आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं।
इसके अलावा दूसरा जो मैं बिजनेस बताने जा रहा हूँ, तो पहली आवश्यकता मानव की होती है रोटी की। रोटी के लिए आपको बता ही दिया कि एक किराने का बिजनेस आप कर सकते हैं और दूसरा होता है कपड़े का। रोटी, कपड़ा ये आदमी के जीने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो कपड़े का बिजनेस करने के लिए ये बिजनेस भी आप किसी गली मोहल्ले में शुरू कर सकते हैं, गांव में भी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि आजकल रेडीमेड कपड़े खूब चलते हैं और इनका बिजनेस आप गांव में भी शुरू कर सकते हैं, छोटे शहर से शुरू कर सकते हैं और बड़े शहर से भी आप शुरू कर सकते हैं। ये बिजनेस भी आप बीस तीस पचास हज़ार रुपये लगा करके शुरू कर सकते हैं, लाखों रुपए लगा करके शुरू कर सकते हैं और करोड़ों रुपए लगा करके भी ये बिजनेस कर सकते हैं। जैसा कि मैंने ऊपर वीडियो में बताया था, इस बिजनेस की आप फैक्ट्री लगा सकते हैं, कपड़ा बनाने के फैक्ट्री आप लगा सकते हैं, कपड़ा सिलाई की फैक्ट्री लगा सकते हैं। बहुत सी ऐसे उद्योग हैं इस कपड़े की लाइन में, हजारों की संख्या में ऐसे काम हैं जो आप करके ये बिजनेस कर सकते हैं। इसी बिजनेस में आपके जितने घर में, परिवार में जितने आदमी होंगे वो सब इस बिजनेस में शामिल हो सकते हैं। यानी अट्ठारह साल से इक्कीस साल से लेकर के सत्तर साल तक के आदमी इस बिजनेस में काम कर सकते हैं। अब बात आती है तीसरा बिजनेस जो मैं बताने जा रहा हूं, तो वो बिजनेस है रोटी, कपड़ा और मकान। यानी तीसरा मकान की आवश्यकता होती है, महती आवश्यकता होती है मानव के जीवन के लिए। सिर पर छत जर होना बहुत जरूरी है और आजकल सिर्फ छत ही नहीं चाहिए, सारी सुख सुविधाएं मकान के अंदर होनी चाहिए, भवन के अंदर होनी चाहिए, बिल्डिंग के अंदर होनी चाहिए। ऐसी स्थिति में आप यदि ठेकेदारी का बिजनेस भी करते हैं तो भी ये बिजनेस बहुत उम्दा बिजनेस है और अच्छा पैसा कमाया जा सकता है। अब बात आती है कि ठेकेदारी का बिजनेस हर आदमी नहीं कर सकता। जी हाँ मित्रों, मैं कहता हूँ हर आदमी कर सकता है, हर वो आदमी कर सकता है जो जुझारू हो, जिसमें काम करने की हिम्मत हो, जो आदमी मेहनत करना अच्छी तरह से जानता हो और थोड़ा सा हिसाब किताब जानता हो। साधारण दसवीं बारहवीं पंद्रह पढ़ा लिखा आदमी भी ये बिजनेस कर सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है आपके पास डिग्री होना। यदि डिग्री आपके पास है तो और भी ज़्यादा बढ़िया है, तो आप ठेकेदारी का बिजनेस कर सकते हैं। इसके अलावा बिल्डिंग मटेरियल सप्लाई का बिजनेस कर सकते हैं। इसके अलावा बिल्डिंग मटेरियल बनाने का बिजनेस कर सकते हैं, जैसे स्टोन क्रेशर है, सैंड है, इस तरह के बहुत से ऐसे बिजनेस हैं। इसमें हजारों की संख्या में नहीं, लाखों की संख्या में इसमें आइटम्स हैं।
स्टोन वगैरह लाना है और है, बहुत बिजनेस है इसमें, आप कर सकते हैं। इसी के साथ आप इसमें धर्म कांटा लगा सकते हैं और काफ़ी बिजनेस है इसमें, ये बिजनेस भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा मैं कहूँगा चौथा जो बिजनेस मैं बता रहा हूँ कि रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीनों ज़रूरतें आपकी इन तीनों बिजनेसों में पूरी हो गई। मगर चौथी चौथा जो बिजनेस मैं बताने जा रहा हूँ वो है मेडिकल बिजनेस। जी हाँ सज्जनों, जब तक शरीर रहेगा रोग उसके साथ जुड़े रहेंगे और उन रोगों से लड़ने के लिए आदमी को दवाई की आवश्यकता होती है। दवाई चाहे वो आयुर्वेदिक हो सकती है, वो एलोपैथिक हो सकती है या होम्योपैथिक हो सकती है या अन्य कई प्रकार के आजकल दवाइयाँ चल रही हैं। तो ऐसी स्थिति में आप इन तीनों दवाइयों के मेडिकल स्टोर खोल सकते हैं, आप इनकी बनाने के काम भी कर सकते हैं, यानी फैक्ट्री लगा सकते हैं इनकी, और इनका होलसेल बिजनेस भी कर सकते हैं, रिटेल भी कर सकते हैं और ऑनलाइन का बिजनेस भी कर सकते हैं। यदि आप किसी गांव से हैं तो आयुर्वेद दवाओं की आप फैक्ट्री खोल सकते हैं। बहुत से ऐसे बिजनेस हैं इनमें जिनमें हजारों की संख्या में नहीं लाखों की संख्या में बिजनेस हैं। आप इन बिजनेसेस को करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं। अब बात आती है कि इस बिजनेस को करने के लिए आपको पैसा कहाँ से आएगा। तो देखिए मित्रों, आजकल सरकार बिजनेस करने के लिए पैसा देने में कहीं कोई कोताही नहीं बरत रही है। बस कंडीशन एक ही है कि आपके अनुभव होने चाहिए, आपके उन आदमियों से जानकारी होनी चाहिए जो आदमी इस बिजनेस में लगे हुए हैं, उनसे आप थोड़ा राय मशवरा कीजिए। सरकार खूब लोन दे रही है, चारों ही बिजनेस में जो मैंने बताए हैं उनमें सरकार अच्छा लोन दे रही है और कम ब्याज पर लोन दे रही है। आप ये लेकर के भी ये बिजनेस कर सकते हैं यदि बड़े स्केल पर करते हैं, और यदि छोटे स्केल पर करते हैं तो कोई किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं है, आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। अब बात आती है इन चारों बिजनेसेस में कि आपके पास दुकान होनी चाहिए। तो ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि दुकान हो तभी आप ये बिजनेस करें। ये बिजनेस आप किराए की दुकान पे कर सकते हैं, ये बिजनेस आप अपने घर की दुकान यदि हो तो शुरू कर सकते हैं कर सकते हैं। और ये सारे बिजनेस जो मैंने बताए थे ये गांव से, शहर से, गली से, मोहल्ले से भी शुरू किए जा सकते हैं। इनमें छोटे छोटे एक नहीं सैकड़ों की संख्या में ऐसे बिजनेस हैं जो करके आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं और अपने पूरे परिवार को एक बिजनेस लाइन दे सकते हैं। वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिएगा, सारे दोस्तों में भेजिएगा। आपके काफ़ी दोस्त बेरोजगार बैठे हैं, उनको ये वीडियो बहुत अच्छा लाभ दे सकता है और सारे रिश्तेदारों में आप इस वीडियो को भेज सकते हैं। कंडीशन एक ही है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक आपको हर वीडियो का लाभ नहीं मिल पाएगा। कमेंट्स के द्वारा हमें बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और हमारी कोशिश कैसी रही। नमस्कार, जय श्री कृष्णा।